हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज हम लेके आए हैं डिज़ाइनर कुर्ते की stitching, जिसकी हमने अभी थोड़े दिन पहले कटिंग बताई थी, उसी डिज़ाइन की stitching लेके आए हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारी बटन वाली साइड है। इसके अंदर आपको आधा इंच के करीब का ठोका बनाना है एक, जो कि हमारी वेस्ट कोट वगैरह में बनता है उस टाइप का। ये देखिए इस तरीके से बनाना है आपको, और इस पर इसका जो एंड है यहीं से आपको सिलाई लगाना है। इसके ऊपर एक अंदर का मार्जिन फोल्ड नहीं करना है आपको, चाहे तो आप कर सकते हैं। इस तरीके से सिलाई लगा लें और इसके फिर उसके बाद हम stitching स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने हमारी कटिंग वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप फटाफट जाके उसको देखें पहले। हम उस डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे उसका फर्स्ट नंबर पर, आप उसको जाके देखिए, उसके बाद आपको ये समझ में आएगी वीडियो। तो पहले उसको देखें फिर इसको देखना है आपको। तो ये देखिए इस तरीके से कट लगाकर आपने पट्टी लगा ली है इसकी फ्रंट पर, ठीक है, एक बूट का मार्जिन छोड़कर। और जो ये हमारी ब्लैक पट्टी जिसकी हम पाइपिंग निकालेंगे ये हमने सीधी रख ली है और फ्रंट को उल्टी साइड रखकर इस पर सिलाई लगानी है हमें। दोस्तों ये जो हमारी पट्टी है इसके ऊपर आपको एक बूट की सिलाई लगानी है, जो कि हम पाइपिंग निकालेंगे हमारी वो एक बूट की चौड़ी रहेगी, एक बूट जितनी चौड़ी, ठीक है दोस्तों। तो एक बूट की सिलाई लगा लें इसको रखकर कपड़े के बराबर, फ्रंट का जो कपड़ा उसके बराबर रखकर और एक बूट की सिलाई लगा लें। बस एक बात का ध्यान रखें, जो हमारी पट्टी है ये इसकी जड़ से आपको मार्जिन नहीं काटना है, इस तरीके से एक बूट का काटना है और कुटका लगा देना है। अब जो ये मार्जिन हमारा है ये सीधी साइड फोल्ड हो जाएगा और इस पर हमें जो हमारी ये फीजिंग लगाई है हमने इसकी जड़ में सिलाई लगानी है, बिल्कुल जड़ में लगानी है दोस्तों सिलाई है। जो कि हमारा आधा बूट के हमने पट्टी पर सिलाई लगाई थी ये आधा इंच आधा बूट फिक्स हो जाएगा हमारा। और फिर जब हम इस पे के नीचे कपड़ा लगाएंगे तो इसी पर हमें हमारी दूसरी सिलाई लगानी है, जिससे कि जो हमारी ये पाइपिंग है ये फिक्स हो जाएगी एक बूट की, जो कि बिल्कुल फिक्स एक बूट की रहेगी और आगे पीछे नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया। अब इस तरीके से हम ऊपर की साइड लगाएंगे तो ये सीधा हमने ब्लैक कपड़ा रख लिया है और इसको रखकर इसी तरीके से आपको इस पर आधा इंच के करीब सिलाई लगानी है, ठीक है दोस्तों। आधा इंच के करीब लगानी है, जो कि हम एक बूट की पाइपिंग निकल जाएगी हमारी और एक बूट हमारा जो है कि मार्जिन के लिए आ जाएगा, जो मार्जिन में दब जाएगा हमारे, ठीक है दोस्तों। अब इस पर कुटका लगाकर ये देखिए आधा इंच और इस पर कुटका लगा के जड़ तक, और इस पर हम एक बूट की सिलाई लगा लेंगे, ठीक है, जिससे कि हमें दिख जाएगा हमारी जो ये एक बूट का पाइपिंग है ये फिक्स हो जाएगी और फिर इसके बाद हमें दिक्कत नहीं होगी। बस उसी सिलाई पर हमें कपड़ा लगाकर नीचे सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए फिक्स अब बराबर आ गई है हमारी। इस तरीके से आपको बराबर रखना है इसको। तो ये देखिए ये हमारा कपड़ा जो हमने काटा था, ठीक है दोस्तों। अब इसको रखकर आपको इस तरीके से बराबर से रख लें इसको, और इसको रखकर आपको इसकी stitching करनी है। तो ये जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर लेंगे और इसको कट करने के बाद हमें एक सिलाई लगानी है, जो कि हमने एक बूट की सिलाई लगाई है उसी के ऊपर सिलाई लगेगी। देखिए इसको सीधा रख लेंगे। तो हमने एक साइड इसकी प्रेस से फोल्ड कर ली है ताकि बाद में दिक्कत ना हो, इसलिए। तो आपको इसको एक बूट पर जो हमने ये भी सिलाई लगाई है उसी सिलाई के ऊपर ऊपर आपको ये सिलाई लगानी है दोस्तों। बिल्कुल ऊपर लगे, ज़्यादा अंदर जाएं ना ज़्यादा बाहर जाएं। ये जो हमारी सिलाई है ये बहुत मेन है हमारे डिज़ाइन के लिए दोस्तों, क्योंकि ये हमारा फ्रंट का डिज़ाइन है। अगर हम इसमें चूक कर देते हैं ज़रा सी भी गलती तो ये हमारा फ्रंट का डिज़ाइन बेकार हो जाएगा। इसलिए आपको बहुत ही फिनिशिंग से लगाना है, इसलिए आप बिल्कुल बारीकी से सिलाई लगाएं। इस सिलाई को ध्यान रखकर लगाना है आपको और एक बार पलट के चेक कर लेना है, सही है तो कोई टेंशन नहीं है, और अगर गलत है तो आपको खोलकर इसको दोबारा लगाना पड़ेगी। तो ये देखिए ये चुका है हमारा। अब इसको हम काटेंगे। तो इसको ये इस तरीके से एक बूट काट लिया है हमने। ये देखिए ये बिल्कुल किनार पे सिलाई लगी है, बिल्कुल फिक्स, ठीक है। अब इसकी ये नोक पकड़ के और इसको सीधी साइड फोल्ड कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों हमारी जो पाइपिंग है बिल्कुल एक बूट की और कितने खूबसूरत तरीके से निकली है फिक्स। तो इसको कैंची की मदद से निकाल लेंगे और ये देखिए ये हमारी पाइपिंग आ चुकी है और कितनी ही सफाई के साथ तैयार हुई है हमारी ये। तो अब हम ये पॉइंट जो हमारा है यहाँ पे हमें पहले इसको एक सिलाई लगाना, जड़ में बिल्कुल ब्लैक पे नहीं लगाना है आपको। ब्लैक और जो हमारा ये कपड़ा है कुर्ते का इसके बिल्कुल बीच में सिलाई लगाना है जो कि दिखे ना, और इसको सेट कर देना है। उसके बाद हम स्टार्टिंग करेंगे इसकी नीचे से सिलाई लगाना। आप चाहे तो नीचे से भी लगा सकते हैं और ऊपर से भी लगा सकते हैं इसको। तो देखिए मार्जिन को अंदर करते हुए आपको ये सिलाई लगानी है ध्यान से, जो अंदर का मार्जिन है हमारा वो बाहर ना दिखेगा, इसका ध्यान रखना है आपको। और इस तरीके से फटाफट से सिलाई लगा देते हैं हम, कंप्लीट कर देते हैं इसको, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए। तो ये देखिए ये हमारी सिलाई तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों अगर आपको इसकी कटिंग देखना है तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, या फिर हम इसकी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हम इसका लिंक, जो हमने कटिंग करी थी इसकी डिज़ाइन की उसका, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं इसको, या फिर वीडियो के एंड में आपको हमारी स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा लिंक, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो उस वीडियो को ज़रूर से देखें दोस्तों, क्योंकि वो वीडियो आप फर्स्ट में वो देखेंगे उसी के बाद आपको हमारी ये वीडियो समझ में आएगी, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगी। तो उस बात का ध्यान रखना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने सिलाई लगा रहे हैं। एक बात का ध्यान रखना है, आपने जो अंदर मार्जिन है उसी के किनारे पे सिलाई लगाना है, पट्टी के किनारे पे नहीं लगाना है आपको ये सिलाई, ताकि जो इसका फॉल बैठेगा ये खूबसूरत रहेगा। अगर आप पट्टी पे लगाएंगे तो पट्टी पतली नज़र आएगी और डिज़ाइन फिनिशिंग के साथ नहीं बैठेगा, इसलिए आपको बिल्कुल जड़ तक सिलाई लगानी है इसके जो हमारा अंदर का मार्जिन है उसके बराबर। तो देखिए हम वॉलेट बनाएंगे तो इससे सेंटर ले लेंगे आप, ठीक है, और इसको 1 इंच ऊपर बनाना वॉलेट को हमारी। तो वॉलेट की वीडियो ऑलरेडी हमने डाल रखी है दोस्तों, आप लोग चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं हमारे चैनल पर विजिट कर कर। फिर भी हम आपको बता देते हैं कि वॉलेट में पाइपिंग किस तरीके से लगाना है आपको। तो ये देखिए हमारी वॉलेट, इसमें ये हमारा कपड़ा आ गया ब्लैक, इसकी हमें पाइपिंग निकालनी है। तो इसको किस तरीके से लगाना है ये हम आपको बता देते हैं। ये हमारा कपड़ा आ गया, अब इसको रखकर सीधी साइड अंदर की साइड रखना दोस्तों आपको, ठीक है, वॉलेट के और उसके अंदर सीधी साइड रखना और वही हमारी फीजिंग के एक बूट की सिलाई लगाना फीजिंग के ऊपर। इस बात का ध्यान रखें। देखिए फीजिंग के ऊपर एक बूट की सिलाई लग गई है। अब इस मार्जिन को पलट कर बिल्कुल जड़ में सिलाई लगा दें आप, या थोड़ी दूरी पर लगा दें, बिल्कुल जड़ में। यह है दोस्तों कि आपको अगली सिलाई भी उसी के ऊपर लगाना पड़ेगी, अगर ये आउट हो जाती है तो आपकी सिलाई बाहर नज़र आएगी, इसलिए आप बिल्कुल थोड़ा दूर लगा सकते हैं। तो ये देखिए वॉलेट की stitching हम फटाफट से कर लेते हैं। आपको पूरी stitching देखनी है तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर कर या हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप वॉलेट की stitching देख सकते हैं कंप्लीट किस तरीके से करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये वॉलेट कंप्लीट हो गई है। अब इसमें जो है हमारा रुमाल लगाएंगे तो किस तरीके से लगाते हैं वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये देखिए कपड़ा डबल कर कर प्रेस मार लिया हमने। अब इसको फोल्ड करना है आपको इस तरीके से। बहुत तरीके से फोल्ड होता है दोस्तों ये, इसके अलग अलग टाइप होते हैं, बहुत सारे तरीके से आपने देखा होगा इसको अलग अलग डिज़ाइन में। तो आज हम इस तरीके से लगाएंगे इसको। तो आप वॉलेट की चौड़ाई नाप लो, उस अंदाजे से लेना है इसको। तो हमारी वॉलेट की चौड़ाई है 3.5 इंच, तो उस हिसाब से हम इसकी चौड़ाई रखेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से सेट कर लें जैसा आपका बैठे। ये देखिए ये हमारी बैठ चुकी है, चाहे तो आप इसको और सेट कर सकते हैं। परफेक्ट सेट करने में थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों। ये देखिए हमारा सेट हो चुका है ये। अब इसको कट कर कर एक सिलाई से इसको अटैच कर देना दोस्तों वॉलेट के अंदर, बिल्कुल फिक्स, ताकि ये झलके ना। और दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो समझ आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो से कुछ सीख सकें। और आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसी नई नई वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
बहुत मेहनत लगती है दोस्तों एक डिज़ाइन बनाने में, ये आप लोगों को पता होगा। और इस टाइम जैसा कि आपको पता है कोरोना की वजह से पूरे देश में लॉकडाउन लगा हुआ है, तो बहुत ही दिक्कत हो रही है बनाने में, घर पर ही बनाना पड़ रही है हर चीज़, जैसा हिसाब बैठ रहा है। तो इसलिए आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आपका ही फ़र्ज़ करता है कि आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखाएं हमें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और आपके लिए ऐसे नए नए डिज़ाइन लाते रहें। तो ये देखिए, ये हमारी कंधी जुड़ चुकी है। अब इस पर सिलाई लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। और दोस्तों आप हमें Instagram पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। Instagram का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके हमें ज्वाइन करें। हम वहाँ नए नए डिज़ाइन की पिक अपलोड करते रहते हैं, तो वहाँ पर जाके ज़रूर हमसे करें। और आप वहाँ हमसे चैटिंग भी कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक पर अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो कुछ वहाँ पर चैटिंग कर सकते हैं हमसे। तो ये हाला चाट लेंगे हम, जैसा कि नॉर्मल चटता है, इसमें पहले ही हाला चाट लेना है आपको, ठीक है दोस्तों, क्योंकि इसमें जो हम हमारा डिज़ाइन बनाएंगे उसमें हमें पहले ही हाला सेट कर लेना है। वो हमने बताया आपको फर्स्ट वीडियो में कि किस तरीके से आपको ये हाला सेट करना, तो आप फर्स्ट वीडियो में देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अभी स्टैंड चढ़ाना नॉर्मल, जैसे कि हमारे कुर्तों की स्टैंड चढ़ती है, फिक्स है ये स्टैंड हमारी। इस पर सिलाई लगाकर एक बूट की और पलट के एक सिलाई लगा देना है आपको, और ये हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाएगी हमारा डिज़ाइन। तो ये देखिए, ये हमारी स्टैंड आ गई है। आपको एक बात का ध्यान रखना, बस ये जो हमने डिज़ाइन की नपेल है हमारी, इसके जो हमने कुटका लगा वो कुटका अंदर आना चाहिए, आपके स्टैंड के बाहर ना रहे, बस इस बात का ध्यान रखना है आपको। बाकी सभी चीज़ें परफेक्ट हैं और सिंपली इसे स्टैंड चढ़ जाएगी, आपकी कोई दिक्कत नहीं होगी इसके अंदर, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें वीडियो को। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Bye friends.